Hey everyone, once again welcome back to my YouTube channel. My name is Shashi kumar and I am a second year mbbs student. Guys, मैंने neet 2019 फर्स्ट attempt में क्रैक किया था। मुझे पता है कि कैसे करना है, मुझे पता है कि कैसे करना है ना, आपको क्या करोगे तो आपका नीट भी क्रैक होगा, ठीक है। ये वीडियो को एकदम लास्ट तक देखना, समझना बारीकी से क्या बता रहा हूँ, नोट करना, पेन कॉपी लेके बैठो, नोट करना। चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। पहली चीज वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि बहुत अच्छा चीज मैं बताने जा रहा हूँ कैसे आप पढ़ोगे, क्या चीज NCERT का बायोलॉजी। पढ़ते तो बहुत बच्चे हैं, NCERT में बायोलॉजी में 360 में 360 स्कोर करना इजी टास्क है। अब इजी टास्क है क्योंकि अब क्वेश्चंस के वो लेवल नहीं रहे, तो आप भी कर सकते हो। कैसे करेंगे ये मैं बताऊंगा, कैसे पढ़ेंगे ये मैं बताऊंगा, कैसे आप सही तरीका से पढ़ोगे ये मैं बताऊंगा, अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करूंगा कैसे मैं पढ़ा था। सो मैं everything we are going to discuss in this video. अगर चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। वीडियो को शेयर कर देना, शेयर करने से घबराना नहीं, दूसरे को भी बताना है ताकि कंपटीशन बढ़े, ठीक है, कंपटीशन बढ़े ताकि आपको अच्छा लगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। आपको मैं इस वीडियो में क्या बताऊंगा ना, आपको मैं क्या बताऊंगा कि आपको बायोलॉजी के NCERT को कैसे एकदम अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। बायोलॉजी के NCERT को कैसे एकदम अच्छे से पढ़ना है ताकि आपको कुछ समझ में आए, आपको सीख मिले, ठीक है, मतलब कुछ इफेक्टिव हो आपको, ठीक है। देखो मैं पूरा दो तीन पॉइंट्स में डिस्कस करूंगा, दो तीन पॉइंट्स, दो तीन पॉइंट ही है बस, लेकिन पूरा इफेक्टिव पॉइंट्स है, दो तीन है लेकिन पूरा इफेक्टिव है, मतलब आप कर पाओगे, आप कर पाओगे। चलो देखते हैं। पहली चीज देखो कि आपको बायोलॉजी के NCERT कैसे पढ़ना है। मैंने फर्स्ट चैप्टर लिया, ठीक है, मैंने फर्स्ट चैप्टर लिया द लिविंग वर्ल्ड ले लिया, ठीक है। अब आप क्या करोगे कि यहां से पढ़ना शुरू करोगे कि चैप्टर वन लिए हैं द लिविंग वर्ल्ड। सबसे पहले चीज आपको क्या करना है ना, आपको ये देखना है कि आपको आप अपने चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने जा रहे हो। गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। करते ही नहीं कोई, कोई करते ही नहीं है, ठीक है, देखते नहीं कि आपको क्या पढ़ना है, पहले सीधे चैप्टर उठाया पढ़ना, पढ़ना शुरू कर दे, नहीं, आप पहले देखो कि आपको चैप्टर में क्या-क्या पढ़ना है, आपको क्या-क्या नॉलेज आएगा। इससे पता है क्या फायदा होता है, इससे फायदा ये होगा कि जब आप पहली हेडिंग पढ़ रहे होगे ना, पहली हेडिंग पढ़ रहे हो, आपको लगे कि आगे और पढ़ना है, आगे और पढ़ना है, मतलब आगे ये पढ़ना है, इंटरेस्टिंग आएगा, इंटरेस्ट आएगा, थोड़ा सा अंदर से आएगा, ठीक है, वो आएगा। तो आपको ना जब पढ़ रहे हो ना, जब पढ़ रहे हो ना आप, तो वो आप देखो कि ये हेडिंग हर चैप्टर के कॉर्नर में NCERT ने मेंशन किया है कि आपको इस चैप्टर में ये पढ़ना है, तो वो आपको देखना है। नहीं नोट करोगे ओके, बट देखो एटलीस्ट देखो कि आपको what is living, diversity in living world, taxonomic categories, taxonomical aids, ये सारे चीज इस चैप्टर में मुझे आज पढ़ने नहीं है, ठीक है। तो ये पहली काम आपका, ये पहला काम, ठीक है। दूसरा काम समझो क्या है, जब आपने चैप्टर उठाया, मान लो कि मैंने द लिविंग वर्ल्ड उठाया, द लिविंग वर्ल्ड उठाया, उठाने के बाद, उठाने के बाद आप देखो कि इस चैप्टर में टोटल कितने पेज हैं, ठीक है, टोटल कितने पेज हैं ये पता होना चाहिए कि टोटल कितने पेज हैं। मान लो कि द पेज टोटल पेज 10 है, ठीक है, 10 है, ठीक है, मान लीजिए 10 है। तो अब आप क्या करो, इस 10 पेज को, इस 10 पेज को आप इस चीज में डिवाइड करो कि मुझे तो ये चैप्टर को ना एक घंटे में कंप्लीट करना है, एक घंटे में कंप्लीट करना है, ठीक है, एक घंटे में इस चैप्टर को कंप्लीट करना है। मतलब इस 10 पेज को कैसे डिवाइड करेंगे, एक पेज को 15 मिनट देंगे, दो पेज को, मतलब ऐसे डिवाइड करो कि एक पेज को 15 मिनट देंगे एंड, uh, हो जाएगा, ठीक है। ये करना है आपको, मतलब divide your time. Total time मान लो एक चैप्टर को पढ़ने के लिए आपने 2 घंटा लिया या 1 घंटा लिया, ठीक है। फर्स्ट टाइम अगर रीड कर रहे हो तो 2 घंटा लो, ठीक है। NCERT को फर्स्ट टाइम रीड करो 2 घंटा लो एंड ट्राई करो कि पेज को आप डिवाइड कर दो कि एक पेज को पढ़ने में मुझे 15 मिनट लेनी है, ठीक है, और बाकी सब नेक्स्ट, नेक्स्ट ही समझते हैं। तो आपने क्या समझा कि आपको पेज देखने है टोटल कितने हैं और पर पेज आप टाइम डिवाइड कर दो कि इतने में करने हैं, और ट्राई करो करना, उससे जल्दी कर लो, उससे जल्दी कर लो, ठीक है। इससे फायदा क्या होगा, फायदा समझो, इससे फायदा क्या होगा, फायदा ये होगा कि अगर आप, अगर आप लिमिटेड टाइम में चैप्टर को पढ़ लेते हो, पेज को पढ़ लेते हो, तो इससे क्या होगा, आप छोटा सा सक्सेस, छोटा सा एकदम इतू सा सक्सेस आप गेन किए, आपने जो टारगेट डिसाइड किया वो आप कंप्लीट कर लिया, मतलब छोटा सा आपने सक्सेस गेन कर लिया एंड छोटा छोटा सक्सेस मिला के एक दिन आपका नीट निकल जाएगा, मतलब बहुत बड़ा सक्सेस मिलेगा। बूंद बूंद से घड़ा भरता है, ये आपने सुना होगा, ठीक है, बूंद बूंद से घड़ा भरता है, मतलब आपको छोटा छोटा सक्सेस पाना है, ठीक है। टारगेट, छोटा सा टारगेट डिसाइड करो, कंप्लीट करो, टारगेट डिसाइड करो, कंप्लीट करो, ठीक है। तो आपको क्या करना है ना कि NCERT के चैप्टर्स के आपको क्या करना है, चैप्टर्स के टाइम डिवाइड करते हैं, ठीक है। एक घंटा में पूरे चैप्टर पढ़ना है ये वाला, एंड पर पेज को मैं इतना घंटा दूंगा। आपको पता होना चाहिए कि टोटल कितने पेज हैं, 10 पेज है, 20 पेज, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट थिंग, नेक्स्ट थिंग, नेक्स्ट क्या देखना है कि जब आप पढ़ने लगो, ठीक है, जब आप पढ़ने लगो तो ये बिल्कुल भी मत ट्राई करना कि अगर आप फर्स्ट टाइम रीड कर रहे हो ना तो सब कुछ मुझे अभी याद होना चाहिए, ये बिल्कुल मत ट्राई करना प्लीज़। ये आपसे एक रिक्वेस्ट है, बहुत बड़ी रिक्वेस्ट है कि आप कोई भी चैप्टर को उठा के ये बिल्कुल भी ट्राई मत करना कि ये इसका जितना नॉलेज है ना मुझे एक बार में ही आ जाना चाहिए, नहीं आएगा, ठीक है। अगर आ भी जाता है ना गलती से, अगर गलती से आ भी जाता है ना तो वो लंबा रहेगा नहीं, ठीक है, लंबा नहीं रहेगा। आप सिंपली, मैं सिंपल सा बताता हूँ, मैं सिंपल सा खुद का, मैं खुद का स्ट्रेटजी आप बताता हूँ। एक पेज को 5 मिनट दो, ठीक है, एक पेज को 5 मिनट दो, एक पेज को 5 मिनट दो, उस 5 मिनट में बस रीड कर दो, बस रीड कर दो। फर्स्ट टाइम का मतलब, फर्स्ट टाइम अगर पढ़ रहे हो तो एक पेज को 5 मिनट दो, बस रीड कर दो। अगर पेंसिल है, ठीक है, अगर पेंसिल है, कुछ भी दिख रहा है कि इंपॉर्टेंट है, ओके मार्क कर दो, बस ज़्यादा नहीं रंगना है। फर्स्ट टाइम आपको ज़्यादा नहीं रंगना, बस रीड कर दो, ठीक है। आई होप कि आपको एक चैप्टर को पढ़ने में ना एक घंटा इनफ है, ठीक है, एक घंटा इनफ है, ठीक है। या फिर ऐसे भी कर सकते हो कि आप एक चैप्टर को दो दिन में पढ़ना है, ठीक है, एक चैप्टर को दो दिन, आधा आज आधा कल, ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है। तो आप ये मत ट्राई करना कि सारा नॉलेज मुझे आज ही ले लेना है, ठीक है, आज ही ले लेना है। उसके बाद, उसके बाद समझो, ओके, आपने पढ़ना शुरू किया, आपने क्या किया, पढ़ना शुरू किया, यहाँ से पढ़ना शुरू किए, उसके बाद आप पेंसिल लेके बैठे हो, ठीक है, पेंसिल लेके बैठे हो कि हर चीज़ को एकदम मार्क करना है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट, अरे ये भी इंपॉर्टेंट, अरे ये भी इंपॉर्टेंट। ऐसे करोगे तुम्हें सब इंपॉर्टेंट ही दिखेंगे, ऐसे करोगे तो सब तुम्हें इंपॉर्टेंट ही दिखेंगे। आपको सब इंपॉर्टेंट नहीं मार्क करना है, ठीक है। ओवरऑल पूरे NCERT इंपॉर्टेंट है, ये तो आप समझो, ओवरऑल पूरे NCERT इंपॉर्टेंट, लेकिन उसमें भी सब इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, उसमें भी सब इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट जो भी इंपॉर्टेंट लगे कि इससे क्वेश्चन आ सकते हैं, इससे क्वेश्चन आ सकते हैं, वो आप ऐसे मार्क करो, ठीक है, वो आप ऐसे मार्क करो, ठीक है। और लास्ट में मैं खुद जो मैं करता था, मैं अपना बता रहा हूं, मैं करता था पॉइंट ऑफ क्वेश्चन, बगल में बस लिख दो, क्या लिखोगे, पॉइंट ऑफ क्वेश्चन, क्या लिखो, मेरे, मेरे खुद के NCERT में कभी दिखाऊंगा, ठीक है, अभी पास में नहीं है। मैंने हर चैप्टर में ना जहां भी मुझे लगता था नहीं इससे क्वेश्चन आ सकता है, point of question NEET, NEET 2022 में पूछेगा, पूछेगा, ये गारंटी है, पूछेगा, ऐसे करना है। तो ये काम आपको फर्स्ट रीडिंग में नहीं करना, ये काम आपको फर्स्ट रीडिंग में नहीं करना, ये काम आपको कब करना है, ये काम आपको कब करना है, जब आपने NCERT एक बार पढ़ लिया, दो बार पढ़ लिया, आपने NCERT के इस चैप्टर के क्वेश्चंस भी लगा लिए, प्रीवियस ईयर भी लगा लिए, आपको एक अंदाजा मिल गया कि इस चैप्टर से कैसे कैसे क्वेश्चन पूछेंगे। तो जब आप तीसरा चौथा वाला पढ़ोगे ना, तो ये काम आप जरूर करना, जरूर। इससे क्या होगा ना, आपको एक अलग लेवल का कॉन्फिडेंस आएगा, क्या कि आप गेस कर पा रहे हो कि कैसा क्वेश्चन आ सकता है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। तो पॉइंट ऑफ क्वेश्चन NEET 2022 में आएगा, ये आएगा, ऐसा आपको लिखना है, ठीक है। पढ़ना तो है ही, NCERT का एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है, एक एक वर्ड इंपॉर्टेंट है, not, do not, true, false, ये सब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लेकिन सही तरीका से पढ़ो, ठीक है। सही तरीका मैंने बताया आपको, यही एकदम बेसिक सा तरीका, पूरा ज़्यादा अंदर तक नहीं जाएंगे, बस ये बेसिक है एकदम, ठीक है। ये जरूर, ये जरूर ट्राई करना, और बाकी जो मैंने 3-4 पॉइंट बोला वो जरूर ट्राई करना, ठीक है। और चैप्टर को ये मत करना कि एक बार में ही कंप्लीट करना है, ठीक है, एक बार में नहीं करने की कोशिश करना, आराम आराम से करो एंड हो जाएगा, ठीक है। आई होप आपको वीडियो समझ में आएगा, कैसे पढ़ना है ये भी समझ में आएगा। यही मेरा तरीका था, यही मेरा तरीका है, मैंने अच्छा स्कोर किया, आप भी अप्लाई करो, हो जाएगा, ठीक है। फाइन, बाय, पढ़ते रहना, अगर चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना।